नमस्ते, welcome back to my channel. इस वीडियो में आप देखेंगे कोई pant में आप पॉकेट या जेब कैसे डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ये फैब्रिक लिया है, ये फोल्डेड है, ये पॉकेट के लिए लिया है हमने। इस तरह से फोल्ड किया हुआ है। इसकी लंबाई चौदह इंच है और ये फोल्डेड भाग सेवन इंच, सात इंच का है, यानी चौदह बाई चौदह का ही है, स्क्वायर में फैब्रिक है। यहाँ से भी चौदह है और यहाँ से भी। इस तरह से फैब्रिक को फोल्ड करने के बाद इसके नीचे का जो हिस्सा है वहाँ पे हम लगभग एक इंच पर मार्क देंगे और इस तरह से शेप देंगे। ये हमने ओपन भाग से मार्क दिया है और ये जेब का नीचे का हिस्सा रहेगा और ये वाला ऊपर का हिस्सा रहेगा, अपर पार्ट। और ये मेरी pant का फ्रंट का हिस्सा है और यहाँ क्रॉच को मैंने स्टिच किया हुआ है। इस साइड में जेब लगेगा तो यहाँ पर ये जो जेब के लिए फैब्रिक लिया है हमने, इसको यहाँ पर ओपन करके इस तरह से प्लेस करेंगे। ये जेब की एक लेयर है, यानी फोल्डेड नहीं है और राइट साइड में प्लेस किया है pant के। इस साइड में हम यहाँ पर सिक्स एंड हाफ इंच पर मार्क करेंगे और ऊपर से टू एंड हाफ इंच पर, और यहाँ से हमने हाफ इंच सीधा रखना है और फिर इस तरह से दोनों को मिला लेंगे। और जो ये लाइन ड्रॉ की है यहाँ पर हमने सिलाई देनी है। ये सिलाई देने के बाद इसके पास का जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे कट कर देंगे। और नीचे हमने ये स्ट्रेट रखा है, वहाँ पे एक नोच देना है। और फिर इस जेब का जो भाग है उसे पलट देंगे, रॉन्ग साइड में टर्न करेंगे। और इसके बाद में जेब का जो ये कपड़ा है इसको थोड़ा सा इस तरह से रख के इसके ऊपर सिलाई लेंगे। अगर आप ऐसे नहीं लेते हैं, पूरा टॉप स्टिच देते हैं तो भी वो सही होगा। ये सिलाई देने के बाद इस तरह से रहेगा। उसके बाद में आप इसके ऊपर एक आयरन करके सेट कर दीजिए। अभी ये राइट साइड pant का और ये रॉन्ग साइड है। हमारा पॉकेट का फैब्रिक रॉन्ग साइड में आ चुका है और इस तरह से इसको पकड़ना है नीचे के हिस्से से।
ऐसे इसको हम फोल्ड करेंगे और नीचे का जो पार्ट है उस पर सिलाई लेनी है इस पॉकेट के यहाँ। यहाँ दो सिलाई लेकर इसे स्ट्रॉन्ग करना है और फिर इसे इस तरह से टर्न करेंगे। तो सिलाई वाला हिस्सा है वो अंदर की ओर चला जाएगा और ये जेब की जो नीचे का जो हिस्सा है उसके ऊपर वापस एक टॉप स्टिच देंगे ताकि ये अच्छे से बैठ जाए। और यहाँ पर मैंने ये टॉप स्टिच दे दी है, ये इस तरह से रहेगा उसके बाद में। और अब देखिए साइड में ये हमारा ओपन हिस्सा है और ऊपर का जो भाग है वो भी ओपन है। तो इस जेब को यहाँ पर बराबर सेट करना है अच्छे से, कोई झोल वगैरह ना रहे। और फिर उसके बाद में हम ऊपर से एक पिन अप करेंगे और साइड में भी। अब देखिए इसे राइट साइड में देखते हैं तो ये इस तरह से रहेगा हमारा। तो यहाँ ऊपर एक सिलाई लेके इसे लॉक करेंगे और साइड में भी। यहाँ पॉकेट का थोड़ा सा हिस्सा एक्स्ट्रा रहेगा जिसे सिलाई लेने के बाद हम कट करेंगे। ये साइड का पार्ट और यहाँ पॉकेट का ये एक्स्ट्रा हिस्सा इसे ट्रिम करना है क्योंकि pant कट करते हुए साइड में शेप आता है उसके कारण। और ये ऊपर का कमर का हिस्सा। इस तरह से पॉकेट हमारा बहुत अच्छे तरीके से इंसर्ट हो गया है। और ये देखिए यहाँ ये काफ़ी लॉन्ग है जिससे आप इसके अंदर कुछ भी डाल सकते हैं। तो ये हमारा जेब बहुत अच्छे से लग गया है। साइड का जो भाग है वहाँ पर बैक का पोर्शन आएगा और ऊपर का जो हिस्सा है वहाँ पर हमारा बेल्ट आएगा और पॉकेट का ये भाग हमारा इस तरह से रहेगा। यहाँ कमर पे मैंने ये कैनवास को अटैच कर दिया है और ये पॉकेट हमारा, और यहाँ साइड में हमें इसका बैक का पोर्शन अटैच करना है। यहाँ फ्रंट के भाग में मैंने कैनवास लिया है और बैक पोर्शन में इलास्टिक है। इस तरह से देखिए यहाँ से इसकी स्टिच लेंगे। मैंने स्टिच ले ली है तो ये मेरा pant बन के रेडी है। ये देखिए इस तरह से, और ये जो जेब है वो यहाँ पर ऐसे रहेगा।
अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए, कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछिए और सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. Bye bye.